आज की हमारी इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज आप इस वीडियो में जहरीले पौधे, जीब और कीरों के बारे में इंटरस्टिंग और खास फैक्ट जानेंगे और ये भी जानेंगे कि ये हमारी ले कितने खतरनाक साबित हो सकते हैं तो चलिए वीडियो को शु कतर जहरी ले होते हैं इन जहरीले जैनवरों का जहर इनके सरीर और मुह में होते हैं जिसे वह दूसरे जनवरों में इंजक्ट करते हैं ये जहरीले जन्वर लगबग सभी जीव जन्तुओं के लिए घातक सावित होता है दोस्तो स्पाइडर यानि एक मकरी है जिसका नाम ब्लैक बिंडो है इस मकरी के दांत नहीं होते हैं इसके मुँ में एक सुई जैसी ट्यूब होती है जिससे यह अपना जहर किसी दूसरे जानवर में इंजेक्ट कर सकते हैं इस मकरी का यह जहर शिकार के अंदरोनी हिस्सों को लिकुड फॉम में बदल देते हैं जिससे यह मकरीयां इन्हें पी सकते हैं Fact No.3 दोस्तो अफ्रिका में पाये जाने वाला सपर जिसे पंक वाले हंस के रूप में भी जाना जाता है अगर ये हंस कुछ बीटल को खालेते हैं तो इसके बोडि का हर पार्ट जहरीला हो जाता है और अगर आप इस हंस का मांस खालेते हैं तो आपकी जान खतरे में पड़ सकती है अब मैं आपको एक एसे Caterpillar के बारे में बताने वाला हूँ जो मरने के बाद भी जहरीला होता है तो इसका नाम पस मॉथ Caterpillar है जब ये केटरपिलर मर जाता है तो इसके शरीर के बाकी यंग तो गल जाते हैं फरंतु बाल नहीं गलते और अगर ये बाल किसी इंसान को चूप जाए तो उनको रैसे जैसे बिमारियां हो सकती है दोस्तो जाईफल यानि नट्मैग काव लिशका श्वार ककी स्वाधिक बनाने के लिए तक मेरा या इसका बहुत कम ही मातरा का उ। फियुक किया जए परन्तु ये ज़्यादा मातरा में डाला जाये तो खाने को जहरीला बना सकता है दोस्तो ब्राम रेकलो स्पाइडर जो आम तोर पर उत्री अमेरिका के रहने वाले हैं ये मकरी जातर अंदेरी जगों पर रहती है परन्तु इस मकरी के बारे में इंट्रेस्टिंग बात ये है कि इस मकरी के केबल तीन जोरी ही आखे होती है जबकि बाकी सभी मकरियों में चार जोरी आखे होती है कई मस्रूम खाने के लिए सुरक्षित है लेकिन कुछ जंगली किसिम के मस्रूम खाना हमारे लिए बहुत ज्यादा खतरनाक साबित हो सकते हैं जिनमें से कुछ मस्रूम को डिस्ट्रॉइंग एंजल और देथ कैप्स के रूप में जना जाता है दोस्तो मिरत्वी दुनिया की एक कर्वी सचाई है और हर वैजीब जो पैदा हुआ है उसे आना निश्चित है प्रंतु स्टीव इर्विन जो की एक क्रोकोडाइल हंटर थे उनकी मिरत्वी एक स्टिंगरे के जैरीले बार द्वारा उनके दिल पर हमला करने से हुई जो की एक दुल्लम मिरत्वी के रूप में माना जाता है दोस्तो मिश्ट लेटो का पौधा जो यूरोप के बैश्ट और साउथ हिस्सों में पाए जाता है उसको खाने से दिल के धरकन धीमी और हमारे स्वास्त के लिए खतरनाक हो सकता है दोस्तो राष्ट पती अबराहम लिंगन की मा का निगन दूद पीने से हो गया क्योंकि वह उस गाई की दूद पी थी जो एक जहरीला पौधा जिसका नाम वाइट सनेक रूट है उसको चल कर आया था फैक्ट नमर 11 दोस्तो आप जो यह पौधा स्क्रीन को देख रहे हैं इसे ब्लैक नाइट सेट कहा जाता है इस पौधे के कच्छे फल पके हुए फल के तूलना में अधिक जहरीले होते हैं